दोस्तों, चाहे बारिश का मौसम हो, चाहे ठंडी का मौसम हो या सुबह सुबह का मौसम हो, एक बहुत अच्छा geyser पूरी फैमिली की रिक्वायरमेंट होती है। गुनगुने पानी से नहाना हर किसी को पसंद होता है और अपनी हेल्थ भी अच्छी रहती है, स्पेशली ठंडी के टाइम में। तो अगर आप Best geyser अपने लिए ढूंढ रहे हैं तो मैं आपको पांच Best geyser बताने वाला हूं। चाहे आप छह लीटर ढूंढ रहे हो, दस लीटर, पंद्रह लीटर, पच्चीस लीटर, सारे ही ऑप्शंस मैं आपको देने वाला हूँ। साथ में दो instant Water Heater के बारे में भी मैं बताने वाला हूँ। और इस वीडियो के पहले मैं काफी सारे वीडियोज ला चुका हूं, बहुत सारे कंपेयर मैंने ऑलरेडी किए हुए हैं गीजर्स, और फाइनली आपके लिए इस वीडियो में top five best geyser in india 2022 के बारे में बात करूंगा। तो अगर आप सच में एक बहुत अच्छा geyser ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Shopping Guru India। मेरा मिशन आपको बहुत सही प्रोडक्ट रिकमेंड करना है, आपका पैसा सही जगह इन्वेस्ट कराना है और आपकी शॉपिंग को बहुत ज़्यादा इजी कराना है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, थोड़ा भी काम का लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में आप अपने सवाल पूछ सकते हैं। सब्सक्राइब का बटन दबा देंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलेगी और हमारी मुलाकात दोबारा होती रहेगी। तो दोस्तों, अब बात कर लेते हैं बाइंग गाइड के बारे में। और सबसे पहली बात यहाँ आ जाती है कितनी कैपेसिटी का आपको geyser लेना है। दो टाइप के geyser होते हैं, एक instant geyser होता है जिससे आप तुरंत पानी गर्मा गर्म आपको मिलने लग जाएगा जैसे ही आप अपना टैप खोलेंगे, और दूसरा होता है स्टोरेज टाइप का geyser. और स्टोरेज टाइप के geyser में आपको अलग अलग कैपेसिटीज मिलती है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपकी फैमिली में तीन से चार मेंबर है तो दस लीटर का geyser आपके लिए सही होगा। अगर एक या दो मेंबर है तो छह लीटर का geyser भी आप ले सकते हैं। और अगर आपकी फैमिली में पांच मेंबर से ज़्यादा है तो पंद्रह लीटर का geyser आपके लिए सही होगा। और मोस्टली हर इंडियन फैमिली में पंद्रह लीटर का geyser बहुत ज़्यादा सेल होता है और उसी की रिक्वायरमेंट होती है। और अगर आपकी फैमिली में छः मेंबर से ज़्यादा है तो मैं कहूँगा पच्चीस लीटर का geyser आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। दोस्तों, पॉइंट नंबर टू यहाँ आ जाता है कि कितने वॉट का geyser आपके लिए सही होगा। तो अगर आप 2000 वॉट से प्लस में लेते हैं तो बहुत जल्दी फास्ट हीटिंग होती है। और अगर आप instant geyser ढूंढ रहे हैं, Instant Water Heater ढूंढ रहे हैं, तो उसमें आप 3000 वॉट, 4000 वॉट का लेंगे तो और भी ज़्यादा फास्ट आपको हीटिंग उसमें देखने को मिलेगी। दोस्तों, पॉइंट नंबर तीन उन लोगों को याद रखना चाहिए जो हाई राइज बिल्डिंग में रहते हैं, तीस तीस चालीस चालीस मंजिल की बिल्डिंग में रहते हैं, तो वाटर का प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है वहां पे। तो आपको एट बार या उससे ज़्यादा बार का प्रेशर रजिस्ट करने वाला Water Heater लेना चाहिए और ये आपको जरूर याद रखना चाहिए। पॉइंट नंबर फोर की अगर बात करें तो इनर टैंक पे आपको कितना वारंटी मिल रहा है वो तो आपको देखना ही चाहिए। दो साल से ऊपर वारंटी हमेशा मिलना चाहिए, पाँच पाँच साल सात सात साल का वारंटी मिलता है इनर टैंक पे, तो ये आपको देखना चाहिए। लेकिन साथ में कौन सी कोटिंग उसमें यूज हुई है, ग्लास कोटेड है या फिर पॉलीमर की कोटिंग है, वो भी आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। पॉइंट नंबर फाइव की अगर बात की जाए तो अगर आपके यहाँ हार्ड वाटर आता है तो आपको एक वाटर सॉफ्टनर का यूज करना चाहिए, काफी बेस्ट रहेगा। दोस्तों, सिक्स्थ पॉइंट की अगर बात करें तो हर geyser के अंदर एक रॉड लगी होती है और मैग्नीशियम एलॉय की एनोड रॉड काफी अच्छी मानी जाती है और इसका काम बहुत जरूरी होता है। geyser के अंदर कोरोजन लगने से बचाती है और खुद अपने आप को खराब कर लेती है। अगर कोई कोरोजिव ऐसे मटेरियल्स हैं या फिर जो स्केलिंग करने वाले मटेरियल है तो उनसे अपने आप को खराब कर लेती है, लेकिन पूरे टैंक को प्रिवेंट करती है। तो ये बहुत अच्छी बात है, मैग्नीशियम एलॉय की एनोड रॉड होना ही चाहिए।
दोस्तों, इसके अलावा आपको पता ही है कि अगर आप एक geyser यूज़ करते हैं तो इलेक्ट्रिक कंजम्पशन बहुत ज़्यादा होने वाला है, तो मिनिमम चार स्टार तो लेना ही चाहिए, उससे कम तो कभी लेना ही नहीं चाहिए, या फिर नॉन रेटेड कभी मत लीजिएगा। Five Star Rated अगर आप लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा और आपकी एनर्जी काफ़ी अच्छी बचाने वाला है। उसके अलावा आपको दो साल की मिनिमम वारंटी होनी चाहिए प्रोडक्ट पे, और पाँच साल की टैंक के अंदर वारंटी होनी चाहिए, और दो साल की हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी होनी चाहिए, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और इसके अलावा at last but not the least best brands होना चाहिए जो ऑलरेडी काफ़ी अच्छा काम कर रही है, जिनकी आफ्टर सेल सर्विसेज काफ़ी अच्छी है, जिनकी इंस्टॉलेशन सर्विसेज काफ़ी अच्छी है। ऐसी ब्रांड्स का आपको ध्यान रखना चाहिए और आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी ही पॉइंट्स मैंने कवर किए हैं और मैं जो आपको पांच Best geyser बताने वाला हूं उसमें आपको ये सारी चीज़ देखने को मिलेगी। तो दोस्तों, Best geyser in india की लिस्ट में नंबर पांच पे हमने लिया है ao स्मिथ का heat bot S Z S model. बहुत जबरदस्त मॉडल है, पंद्रह लीटर की कैपेसिटी में भी आपको मिलता है और पच्चीस लीटर की कैपेसिटी में भी आपको मिलता है। आपकी जरूरत के हिसाब से आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन डिजाइन काफी अच्छा है और मॉडर्न लुक के साथ में आपको नई टेक्नोलॉजी का अनुभव भी देखने को मिलता है। रिमोट ऑपरेटेड है, दो हज़ार वाट की पीक पावर के साथ में आता है, तो बहुत फास्ट हीटिंग आपको इसमें देखने को मिलती है। और सात साल की आपको इसके इनर टैंक पे वारंटी मिलती है, दो साल की प्लस दो साल की आपको हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी मिलती है और दो साल की आपको प्रोडक्ट पे वारंटी मिलती है। तो बहुत बढ़िया ये चीज होने वाली है। दोस्तों, Five Star Rated है तो ये बहुत अच्छी सी आपकी इलेक्ट्रिसिटी भी बचाता है। दोस्तों, इसके अंदर इसके इनर टैंक में कोटिंग की हुई है ब्लू डायमंड की, और ये इनकी खुद की एक पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है और ये ग्लास कोटिंग बहुत अच्छी चलती है और टैंक को काफ़ी सालों तक ये कोरोजन होने से बचाती है और बहुत अच्छी हीटिंग भी प्रोवाइड करती है। और साथ ही इसके जो हीटिंग एलिमेंट है उस पर भी ग्लास कोटिंग हुई है इसी चीज़ की, तो बहुत अच्छी बात है। इसके अंदर दोस्तों मैग्नीशियम एनोड रोड का यूज किया हुआ है, तो ये भी दो गुना ज़्यादा इसको प्रोटेक्शन देती है और कोरोजन के चांसेस बहुत कम करती है क्योंकि वो खुद ही खराब हो जाती है। आठ बार प्रेशर रेजिस्ट करता है। हाई राइज बिल्डिंग में भी अगर आप रहते हैं तो भी काफ़ी अच्छा आपके लिए रहेगा। दोस्तों, कुछ कुछ सिटी में फ्री Installation भी आपको ao स्मिथ प्रोवाइड कराता है, तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन हो जाता है अगर आपको यूनिक डिजाइन में रिमोट कंट्रोल वाला कुछ चाहिए। एलईडी डिस्प्ले आपको इसके अंदर देखने को मिलता है जिससे आप टेम्परेचर और ये सारा कुछ देख सकते हैं, तो आप इसे परचेस कर सकते हैं। बात की जाए इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो ये थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग अभी कॉस्ट करता है। जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो हो सकता है कुछ ऑफर चल रहे हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इनके लिंक दूंगा सारे ही गीजर्स के, तो वहां जाके आप इन्हें जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। दोस्तों, Best geyser in india के लिस्ट में नंबर चार पे हमने लिया है हैवेल्स कंपनी का पूरो। एकदम लेटेस्ट लॉन्च है और प्राइम डे पे ही ये लॉन्च हो रहा है। पंद्रह लीटर और 25 लीटर दोनों ही मॉडल आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। दो हज़ार वाट की पीक पावर है और Five Star Rated है, तो आपकी इलेक्ट्रिसिटी बिल भी कम आने वाला है।
पाँच साल की आपको इनर टैंक पे वारंटी मिल रही है, दो साल की हीटिंग एलिमेंट पे और दो साल की आपको कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल रही है, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है। और जैसे आप इसका आउटर बॉडी देखेंगे तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन मिलता है और नई टेक्नोलॉजी का इन्होंने यूज़ किया हुआ है। आपको टेम्परेचर डायल देखने को यहाँ मिल जाता है, टेम्परेचर इंडिकेटर देखने को मिल जाता है और आप टेम्परेचर सेट कर सकते हैं डायल से, और पावर इंडिकेटर भी यहाँ आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप हाई राइज बिल्डिंग में रहते हैं तो भी ये आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। आठ बार प्रेशर ये रजिस्ट करता है। बहुत अच्छी सी इनर कोटिंग इसमें यूज़ हुई है और साथ में जो एनोड रोड है वो भी काफ़ी अच्छी इफिशियंसी आपको दे देगी। और सॉइल फ्लो टेक्नोलॉजी का इसमें यूज़ किया हुआ है जिससे फ्लो अच्छा होता है हॉट और कोल्ड वाटर का, और हीटिंग एफिशिएंसी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। और पीयूएफ का बहुत अच्छा कोटिंग इन्होंने यूज़ किया हुआ है, अंदर अच्छी क्वालिटी का पीयूएफ यूज़ किया हुआ है जिससे आपकी जो इफिशियंसी है और हीटिंग है वो बहुत देर तक उसमें बनी रहेगी और जल्दी पानी ठंडा नहीं होगा, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। बात की जाए इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो seven thousand six hundred ninety nine rupees का करंटली कॉस्ट करता है। और आप जब ये वीडियो देख रहे होंगे तब प्राइजेस चेंज हो सकते हैं या फिर ऑफर चल सकता है इस प्रोडक्ट पे, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसे चेक करना मत भूलिएगा, जरूर उसे चेक कर लीजिएगा। दोस्तों best geyser in india 2022 की लिस्ट में नंबर तीन पे हमने लिया है क्रॉम्पटन कंपनी का अर्नो नियो। पिछले साल का भी टॉप सेलर था और 2022 में भी ये टॉप सेलर है। 6 लीटर लेना हो, 10 लीटर लेना हो, 15 लीटर लेना हो या 25 लीटर लेना हो, सारी ही कैपेसिटी में मिल जाता है। फोर स्टार रेटेड भी ये मिलता है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप फाइव स्टार रेटेड ही लीजिएगा और मोस्टली 15 लीटर ये बिकता है। बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी में ये आपको देखने को मिल जाता है। क्रॉम्पटन अर्नो नियो नाम से ही बिकता है और मोस्टली हर शॉप पे भी ये आपको आराम से देखने को मिल जाएगा। खास बात यह है कि इन्होंने एक पॉलीबेंड कोटिंग इन्होंने यूज की हुई है जो इनका खुद का है, जो बहुत अच्छी सी प्रिवेंशन देती है, अंदर कोरोजन होने के चांसेस बहुत कम करती है। पाँच साल की आपको प्रोडक्ट पे वारंटी मिलती है, दो साल की हीटिंग एलिमेंट पे और दो साल के प्रोडक्ट पे, और 2000 वाट की पावर के साथ में आता है तो बहुत फास्ट हीटिंग देखने को मिल जाती है। फ्रंट में आपको कंट्रोल डायल मिलता है जिससे आप टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी बहुत स्लीक डिजाइन है और बहुत ड्यूरेबल और काफ़ी हेवी इसे बनाया हुआ है जो कि सालों तक चलने के लिए रेडी है और आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है अगर स्पेशली आपका बजट कम है। अगर 15 लीटर की कैपेसिटी की बात की जाए और 5 स्टार की बात की जाए तो अगर आपका बजट 6000 से ज़्यादा नहीं है तो मैं कहूँगा कि ये ऑप्शन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा साबित हो सकता है। Five thousand six hundred ninety nine rupees के लगभग इसका प्राइस है। करंट प्राइस जानने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका भी लिंक दे दूंगा, जरूर चेकआउट कीजिएगा। आठ बार प्रेशर के साथ में आपको देखने को मिलता है, थ्री लेवल सेफ्टी प्रोटेक्शन भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। तो सारे ही फीचर इसके अंदर है, बहुत अच्छी चीज है, जरूर चेकआउट कीजिएगा। दोस्तों बेस्ट गीजर की लिस्ट में बढ़ चुके हैं हम नंबर दो पे। उससे पहले मैं आपको कहना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है प्लीज लाइक किए बिना मत जाइएगा, और अगर आप सब्सक्राइब कर देंगे तो मुझे बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन मिलेगा, मैं इस तरह की वीडियोस और लाता रहूंगा। बात करें नंबर दो की, तो नंबर दो पे हमने अगेन लिया है ao स्मिथ का ग्रीन सीरीज वाला मॉडल, एच डी एस मॉडल, बहुत जबरदस्त मॉडल है। अगर आपको छह लीटर लेना हो, दस लीटर लेना हो, पंद्रह लीटर या पच्चीस लीटर, सारे ही कैटेगरी में ये आ जाता है। आपको सारा ऑप्शन मिल जाएंगे जब आप बाय करने से जाएंगे। और मोस्टली सारे ही फीचर इसके अंदर वही है जो प्रीवियस मैंने फिफ्थ नंबर पे जो बताया था उसमें था, लेकिन ये बहुत चलता है मॉडल, इसके रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं और ऑलरेडी लोग इसे यूज़ कर रहे हैं, फीडबैक भी काफ़ी अच्छे हैं। 2000 वाट की पीक पावर है तो बहुत फास्ट हीटिंग आपको मिल जाती है। सात साल की आपको इनर टैंक पे वारंटी मिल जाती है और इसमें वही ब्लू डायमंड कोटिंग का यूज़ किया हुआ है जो हीटिंग एलिमेंट पे भी यूज़ किया हुआ है। बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल बनाता है और कोरोजन बिल्कुल नहीं होता अंदर, इनर टैंक बहुत अच्छा सा प्रिवेंट होता है। उसके अलावा दो साल की प्लस दो साल की यानी कि चार साल की आपको हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी मिल जाती है और दो साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिल जाती है। Five Star Rated है तो इलेक्ट्रिसिटी काफ़ी अच्छी आपकी बचने वाली है और इसकी आउटर बॉडी जो है गुड क्वालिटी की एबीएस से बनी हुई है, एबीएस मटेरियल से, और अंदर जो पीयू है वो बहुत अच्छी सी आपकी जो हीटिंग है उसे प्रिजर्व करके रखता है और हीट लॉस काफ़ी कम होता है। एट बार प्रेशर रजिस्ट करता है तो हाई राइज बिल्डिंग के लिए भी काफ़ी अच्छा है और बहुत सारी सेफ्टी फीचर इसके अंदर दी हुई है, तो बिल्कुल अच्छा ऑप्शन हो सकता है आपके लिए। थोड़ा सा इसका प्राइस रेंज ज़्यादा है, nine thousand nine hundred ninety nine rupees के लगभग करेंटली ये कॉस्ट करता है। अगर आप इतना प्राइस बियर कर सकते हैं तो ये एकदम मॉडर्न लुक के साथ में आपको बहुत अच्छी सी सारी जो एक अच्छे geyser में होना चाहिए वो सारी फैसिलिटीज़ ये देता है। बस इसमें Digital Display नहीं देखने को मिलता है और आप इसके अंदर टाइमर और टेम्परेचर देख नहीं सकते हैं, बाकी आप इससे कंट्रोल कर सकते हैं अपना जितना आपको हीटिंग कंट्रोल करना है उतना। तो इसे ज़रूर चेकआउट कीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी आपको मिल जाएगा। दोस्तों Best geyser in india के लिस्ट में नंबर वन पे हमने लिया है वी गार्ड का विक्टो डीजी। ये Digital Display के साथ में मिलता है, बहुत ज़बरदस्त इसका मॉडर्न लुक है और बहुत अच्छा इसका एफिशिएंसी भी आपको देखने को मिलता है। 2000 वाट की इसकी पीक पावर आपको देखने को मिल जाती है, फास्ट हीटिंग देखने को यहाँ मिल जाती है। सात साल की इनर टैंक पे वारंटी, तीन साल की आपको हीटिंग एलिमेंट पे वारंटी और दो साल की आपको कॉम्प्रिहेंसिव प्रोडक्ट पे वारंटी देखने को मिलती है। खास बात यह है कि आप इससे डिजिटली देख सकते हैं कि कितना टेम्परेचर जा रहा है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। और इनर टैंक पे बहुत अच्छी सी कोटिंग का यूज़ किया हुआ है। Five Star Rated है तो आपकी एनर्जी भी काफ़ी ज़्यादा बचाने वाला है और इंकोलॉय हीटिंग एलिमेंट का इन्होंने यूज़ किया हुआ है, तो ये हीटिंग एलिमेंट काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसमें जो एनोड रोड यूज़ हुई है वो भी मैग्नीशियम की हुई है, तो बहुत अच्छी सी आपकी जो अंदर का टैंक है उसे प्रिवेंट करता है, कोरोजन के चांसेस ना के बराबर इसमें हो जाते हैं और बहुत लंबी इसकी आपको लाइफ मिलने वाली है। आठ बार का प्रेशर रजिस्ट कर सकता है, तो हाई राइज बिल्डिंग के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है। अगर आपके यहाँ हार्ड वाटर आता है तो ये हार्ड वाटर के लिए भी सूटेबल बताया जाता है, तो आप इस पर भी भरोसा कर सकते हैं। वैसे अगर आप सॉफ्टनर यूज़ करेंगे तो लाइफ बढ़ेगी geyser की, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। दोस्तों एक और खास बात यह है कि वी गार्ड की तरफ से आपको फ्री Installation भी मिलता है और साथ में इनलेट और आउटलेट पाइप भी आपको फ्री दिए जाते हैं, तो एक बहुत अच्छी बात है। बात की जाए इसकी प्राइस रेंज के बारे में तो सेवन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग इसका पंद्रह लीटर वाला मॉडल कॉस्ट करता है और अगर आपको छः लीटर, दस लीटर, पच्चीस लीटर वाला मॉडल चाहिए, दस लीटर वाला मॉडल चाहिए तो भी आप इसमें ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं और अपने लिए इसे परचेस कर सकते हैं।
बहुत अच्छा ऑप्शन है, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप अपने लिए एक बहुत अच्छा डिसीजन ले पाएंगे इस वीडियो देखने के बाद में। अगर आपके कोई सवाल है तो मुझे कमेंट में आप पूछ सकते हैं और यहाँ जो गोला आया है प्लीज़ उसे दबा दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।